कभी-कभी दिए गए फलन को त्रिकोणमिति फलन के रूप में प्रतिस्थापित कर लेने से फलन का समाकलन काफ़ी आसान हो जाता है। तो आइए हम देखते हैं कि त्रिकोणमिति प्रतिस्थापन क्या होता है और फिर इससे संबंधित प्रश्नों को सरल करेंगे। त्रिकोणमिति प्रतिस्थापन का उपयोग करके हम प्रश्नों को सरल करेंगे या समाकलन करेंगे। तो ये त्रिकोणमितीय सर्वसमीकाएं आपको याद होनी चाहिए कि one plus tan square theta equal to sec square theta, one plus cot square theta equal to cosec square theta और sine square theta plus cos square theta equal to one. तो जहाँ कहीं पर भी फलन में वन प्लस एक्स स्क्वायर दिया हो तो देखिए कि ये इस सूत्र को फुलफिल करेगा। तो यहाँ पर हमें x इक्वल टू आपको टेन थीटा लेकर के सरल करना है। उसी प्रकार कहीं कहीं पर हमें आवश्यकता होगी कि कोसेक स्क्वायर एक्स के साथ आगे कुछ फलन दिया गया होगा तो x के स्थान पर आपको कॉट थीटा लेकर के भी चलना होगा। और यदि कोई फलन आपको वन माइनस एक्स या फिर वन प्लस एक्स इस फॉर्म में दिया गया हो तो यहाँ पर x के स्थान पर आपको कॉस टू थीटा लेकर के सरल करना होगा। और अगर किसी फलन में स्क्वायर रूट के अंदर में आपको वन, यदि स्क्वायर रूट के अंदर में एक्स स्क्वायर माइनस वन दिया गया हो तो ऐसी जगह पर आपको x equal to sec theta लेकर के सरल करना है। कहने का मतलब ये कि आपके पास जो पूर्व में पढ़ी गई सर्वसमीकाएं हैं उसका उपयोग करके पहले दिए गए फलन को का सरलीकरण करना है और फिर उसके बाद समाकलन करना है। तो चलिए आइए देखते हैं इस पर संबंधित प्रश्न। पहला प्रश्न दिया गया है कि sine inverse two x upon one plus x square, इसका हमें समाकलन ज्ञात करना है। तो इसके लिए हम लिखेंगे कि माना I equal to integration sign sine inverse two x upon one plus x square d x, माना कि यह समीकरण एक है। अब पुनः माना कि x equal to tan theta है, हम यहाँ पर प्रतिस्थापन का उपयोग कर रहे हैं। अब यदि दोनों पक्षों का आप अवकलन करेंगे तो x का मिल जाएगा tan x और tan x का मिल जाएगा sec square theta d theta. माना कि यह समीकरण तीन है। दो और तीन से प्राप्त मानों को उपयोग करके पहले का हम प्रतिस्थापन कर देते हैं तो आपको मिल जाएगा sine inverse two x, it means two tan theta upon one plus tan square theta, और डी एक्स के स्थान पर आपको लिखना है sec square theta d theta.
अब देखिए कि ये two tan theta upon one plus tan square theta यह साइन ऑफ़ टू थीटा होता है। चूँकि two tan theta upon one plus tan square theta equal to sine of two theta होता है। अब कैसे होता है अगर आप देखना चाहते हैं इन शॉर्ट में तो टेन के जगह में आप sine theta upon cos theta रख दीजिए तो आपको मिल जाएगा टू साइन थीटा और कॉस थीटा नीचे आ जाएगा। इसी प्रकार one plus sine square theta upon cos square theta, ये जो कॉस स्क्वायर थीटा है, आगे जब इसे आप सरल करेंगे तो मिल जाएगा two sine theta upon cos theta, ये आपको मिल जाएगा cos square theta plus sine square theta, और ये कॉस स्क्वायर थीटा अंश में चला जाएगा तो यहाँ से कॉस स्क्वायर थीटा और ये कॉस थीटा कैंसिल हो जाएगा। Sine square theta plus cos square theta equal to one होता है, और तो ये two sine theta into cos theta upon one, it is nothing but sine two theta. तो इस प्रकार आपने देखा कि two tan theta upon one plus tan square theta जो है ये हमें साइन टू थीटा देता है। तो तो ये मान को हम रिप्लेस कर देंगे साइन टू थीटा से, तो आपको मिल जाएगा integration sine sine inverse sine two theta और फिर ये sec square theta d theta. Ultimately यहाँ से आपको मिल जाएगा टू थीटा, तो टू को मैं उभयनिष्ठ निकाल रहा हूँ बाहर, और ये थीटा और फिर sec square theta d theta. अब यहाँ पर आपको खंडशः समाकलन सूत्र का उपयोग करना है। थीटा को प्रथम फलन और सेक स्क्वायर थीटा को दूसरा फलन मान करके आगे हम समाकलन करेंगे। तो टू इंटू ये प्रथम फलन, दूसरे फलन का समाकलन ऋण प्रथम फलन का अवकलन, दूसरे फलन का समाकलन और फिर इस पूरे फलन का समाकलन। तो आपको मिल जाएगा टू इंटू थीटा और सेक स्क्वायर थीटा का समाकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा टेन थीटा और फिर पुनः ये d theta by theta one और ये यहाँ से आपको मिल जाएगा टेन थीटा, तो integration tan theta d theta और यहाँ पर आप प्लस सी लिख सकते हैं जहाँ पर सी समाकलन नियतांक है। तो आगे जब इसे आप सरल करेंगे तो आपको मिल जाएगा two into theta into tan theta और इंटीग्रेशन टेन थीटा, इसे आप लिख सकते हैं लॉग ऑफ सेक थीटा और फिर plus c. Theta equal to आप लिख सकते हैं टेन इनवर्स एक्स, तो वो जो प्रतिस्थापन किया गया है उसे हम रिवर्स कर लेते हैं। Theta equal to tan inverse x और टेन थीटा इक्वल टू है x minus log of sec of tan inverse x और फिर ये प्लस सी।
और फिर अंत में आप इसे अरेंज करके लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं x into tan inverse x minus log of sec of tan inverse x plus c. तो ये दिए गए फलन का समाकलन है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। फलन हमें दिया गया है tan inverse square root over one minus x upon one plus x, इसका हमें समाकलन करना है। तो इसके लिए हम लिखेंगे कि माना i equal to integration sine tan inverse square root over one minus x upon one plus x d x, माना कि ये समीकरण एक है। अब पुनः हम प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे इस प्रश्न को सरल करने के लिए, जहां पर x equal to cos two theta लेंगे, माना कि यह समीकरण दो है। दोनों पक्षों का जब आप अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा d x equal to minus two sine theta, sine two theta मिलेगा और फिर ये डी थीटा। माना कि यह समीकरण तीन है। समीकरण दो और तीन के प्राप्त मानों को का उपयोग करके एक का हम प्रतिस्थापन कर देंगे तो I equal to मिल रहा है हमें tan inverse square root over one minus cos two theta upon one plus cos two theta और डी एक्स के स्थान पर हम लिखेंगे minus two sine two theta d theta. One चूंकि one minus cos two theta equal to होता है टू साइन स्क्वायर थीटा और one plus cos two theta equal to आप लिख सकते हैं टू कॉस स्क्वायर थीटा। ये सामान्य त्रिकोणमिति के सूत्र हैं, ये आपको ज्ञात होगा। ये टेन इनवर्स अंश में आपको मिल जाएगा two sine square theta upon two cos square theta और फिर ये माइनस जो है इसे मैं बाहर ले रहा हूँ, minus two sine two theta d theta. Two root two और रूट टू कैंसिल हो जाएंगे, यहाँ से ये टेन स्क्वायर थीटा वर्गमूल से टेन थीटा मिल जाएगा और अल्टीमेटली हम लिख पाएंगे माइनस टू को भी बाहर ले लेते हैं तो minus two tan inverse of tan theta, फिर ये sine two theta d theta. Solve करने पर आपको मिल जाएगा minus two integration tan inverse और टेन एक दूसरे के रेसिप्रोकल है, कैंसिल हो जाएगा, तो ये हमें मिलेगा theta into sine two theta d theta. अब यहाँ पर थीटा प्रथम फलन और साइन टू थीटा द्वितीय फलन है। खंडशः समाकलन के सूत्र का उपयोग करके आगे हम सरल करेंगे तो आपको मिल जाएगा माइनस टू ये फर्स्ट फंक्शन, फिर integration of second function minus d by d theta of first function, फिर integration of sine two theta d theta और फिर इस दिए गए फलन का समाकलन।
मिल जाएगा minus two into theta, sine theta का समाकलन माइनस कॉस थीटा, मिल जाएगा minus cos two theta upon two, फिर माइनस पुनः minus cos two theta upon two d theta. ये टू और ये टू कैंसिल हो जाएगा, माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, तो हमें मिल जाएगा theta into cos two theta, और ये माइनस टू और ये माइनस टू कैंसिल हो जाएगा, अल्टीमेटली मिलेगा माइनस कॉस टू थीटा, इसका समाकलन sine two theta upon two plus c. और जैसे कि हमने यहाँ पर प्रतिस्थापन उपयोग किया है समीकरण दो से हम देखें तो x equal to cos two theta है, तो यहाँ से आप लिख सकते हैं two theta equal to cos inverse x या फिर theta equal to one by two cos inverse x. तो इसका उपयोग करेंगे यहाँ पर हम प्रतिस्थापन को मूल रूप में परिवर्तित करने के लिए। तो अल्टीमेटली आपको मिल जाएगा थीटा इक्वल टू है one by two cos inverse x, cos two theta ये एक्स है, फिर ये one by two sine two theta, सरल करने पर आपको मिल जाएगा square root over one minus x square और ये प्लस सी, जहाँ पर सी दिया गया फलन का समाकल नियतांक है। इसमें तीसरा फलन दिया गया है e का power sec inverse x upon x square root over x square minus one, इसका हमें x के सापेक्ष समाकलन करना है। तो माना कि ये i equal to है इंटीग्रेशन साइन e का power sec inverse x upon x square root over x square minus one d x, माना कि ये समीकरण एक है। अब पुनः हम यहाँ पर प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे और x को हम रिप्लेस कर रहे हैं सेक थीटा से। दोनों पक्षों का जब आप अवकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा dx equal to sec theta tan theta d theta, माना कि ये समीकरण तीन है। समीकरण दो और तीन का उपयोग करके समीकरण एक का रूपांतरण कर देते हैं तो मिल जाएगा I equal to ई का पावर थीटा, क्योंकि यहाँ से आपको थीटा इक्वल टू मिल जाएगा सेक इनवर्स एक्स, तो मिल गया ई का पावर थीटा, एक्स के स्थान पर है सेक थीटा और डी एक्स के स्थान पर है sec theta tan theta d theta. Sec theta और सेक थीटा कैंसिल हो जाएगा, अल्टीमेटली आपको मिल रहा है इंटीग्रेशन साइन ई का power theta into tan theta d theta. और स्क्वायर रूट के अंदर में भी एक राशि दी गई है, ये है एक्स स्क्वायर माइनस वन, तो ये है sec square theta minus one और sec square theta minus one tan square theta होता है, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा टेन थीटा।
तो ये tan theta tan theta cancel हो जाएगा, अल्टीमेटली आपको मिल रहा है ई का power theta d theta. Solve करने पर आपको मिल जाएगा ई का पावर थीटा प्लस सी, और थीटा को हम रिप्लेस कर देते हैं सेक इनवर्स एक्स से, तो आपको मिल जाएगा ई का power sec inverse x plus c. तो ये दिए गए फलन का समाकलन है जो कि हमें ज्ञात करना था। चौथे प्रश्न में दिया गया है square root over x into tan inverse root x का समाकलन कीजिए x के सापेक्ष। तो माना कि यह i equal to है square root over x into tan inverse square root over x d x, माना यह समीकरण एक है। पुनः माना square root over x equal to ये है टेन एक्स, या यहाँ पर हम इसको टेन थीटा लेकर के चलते हैं। माना कि यह दूसरा समीकरण है। दोनों पक्षों का जब आप अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा one upon two root x d x equal to sec sec square theta d theta. माना कि यह तीसरा समीकरण है। अब यदि इसे आप और सरल करेंगे तो आपको मिल जाएगा d x equal to two root x sec square x sec square theta d theta, या फिर d x equal to two into tan theta sec square theta d theta. तो इस समीकरण को हम समीकरण तीन का नाम देते हैं। अब समीकरण दो और तीन का उपयोग करके समीकरण एक का हम रूपांतरण कर देते हैं। तो ये मिल जाएगा स्क्वायर रूट एक्स के जगह में आप लिखेंगे टेन थीटा, फिर टेन इनवर्स, तो आप लिख रहे हैं tan inverse root x, it means tan theta, और डी एक्स के स्थान पर आपको लिखना है two tan theta sec square theta d theta. तो ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे तो आपको मिल जाएगा थीटा, और ये टेन थीटा और ये टेन थीटा मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा टेन स्क्वायर थीटा और ये सेक स्क्वायर थीटा और ये डी थीटा। माना कि ये जो दो है ये हमने बाहर ले लिया, थीटा को प्रथम फलन, और इस पूरे फलन टेन स्क्वायर थीटा और सेक स्क्वायर थीटा को हम द्वितीय फलन मान करके आगे सरल करेंगे। तो आगे हमें मिल जाएगा टू प्रथम फलन दूसरे फलन का समाकलन, तो tan square theta sec square theta d theta minus d by d theta d theta d by d theta और थीटा, और फिर ये tan square theta sec square theta d theta और फिर इस पूरे का समाकलन डी थीटा। आगे जब सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा टू इंटू थीटा, टू इंटू थीटा और ये है integration tan square theta sec square theta d theta minus ये वन हो जाएगा और फिर से यहाँ पर वन और फिर ये tan square theta sec square theta d theta. अब यदि आप d by d theta of tan cube का समाकलन करेंगे, अवकलन करेंगे, टेन क्यूब थीटा का यदि आप अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा थ्री टेन स्क्वायर थीटा और फिर टेन थीटा का आपको अवकलन करने पर मिल जाएगा सेक स्क्वायर थीटा। तो यहाँ से ये जो फलन है ये आपको टेन क्यूब थीटा देगा और ये जो फलन है ये भी आपको टेन क्यूब देगा। तो यहाँ से देखिए यहाँ पर ये tan square theta sec square theta है और तीन का गुणा है, तो इसमें वन बाई थ्री मिल जाएगा टेन क्यूब थीटा, तो मिल जाएगा टू इंटू थीटा और one by three tan cube theta और फिर minus again one by three tan cube theta d theta. ये दोनों का एक बटे तीन और एक बटे तीन बाहर आ जाएगा, तो ये दो बटे तीन theta into tan cube theta और फिर माइनस टेन क्यूब थीटा को आप लिख सकते हैं tan theta into sec square theta minus one d theta, क्योंकि tan square theta equal to होता है sec square theta minus one. अब ये ब्रैकेट हम ओपन कर देते हैं तो आपको मिल जाएगा two by three theta into tan cube theta minus tan theta sec square theta d theta minus integration sign tan theta d theta minus और माइनस प्लस मिल जाएगा। अब चूंकि d by d theta of tan square theta ये आपको मिल जाएगा two tan theta sec square theta, तो ये जो tan theta sec square theta है इसका समाकलन करने पर मिल जाएगा one by two tan square theta. तो ये इस पद को आप सरल करके लिख सकते हैं। तो ये हो गया two by three theta into tan cube theta minus one by two tan square theta plus tan theta का integration log of sec theta और हम प्लस सी लगा देते हैं जहां पर सी जो है वो समाकलन नियतांक है। अभी इस पद को और आगे सरल करते हैं।
और फिर पुनः जो हमने प्रतिस्थापन किया था उसे मूल रूप में परिवर्तित करने के लिए प्रक्रिया करेंगे। तो आगे हम लिख सकते हैं i equal to two by three theta और टेन क्यूब थीटा को लिख सकता है, लिखा जा सकता है टेन थीटा का क्यूब, फिर minus one by two tan square theta plus log sec theta को लिखा जा सकता है square root over one plus tan square theta और फिर ये प्लस सी। टेन थीटा ये रूट एक्स होता है, तो ये हमने जो माना था थीटा इक्वल टू आपको मिल जाएगा टेन इनवर्स रूट एक्स और फिर टेन थीटा का क्यूब तो आपको मिल जाएगा रूट एक्स का power three minus one by two tan square theta मिल जाएगा x plus log square root over one plus tan square theta तो आपको मिल जाएगा एक्स और फिर ये प्लस सी। आगे सरल करना चाहें तो ये टू बाई थ्री और इसे आप लिख सकते हैं एक्स का power three by two to tan inverse root x minus x by two plus log. देखिए ये वर्गमूल है तो वर्गमूल का जो घात है वो सामने आ जाएगा वन बाई टू और फिर आप इसे लिख सकते हैं log one plus x plus c. आगे जब ये ब्रैकेट आप ओपन कर देंगे तो मिल जाएगा टू बाई थ्री एक्स का power three by two tan inverse root x, ये टू और ये टू कैंसिल हो जाएगा तो माइनस एक्स बाई थ्री मिलेगा और ये टू और ये टू कैंसिल हो जाएगा तो मिल जाएगा one by three log of one plus x और फिर ये प्लस सी, जहाँ पर सी दिए गए फलन का समाकलन नियतांक है। प्रश्न दिया गया है x into sine inverse one by two square root over two a minus x upon a, इसका हमें समाकलन करना है। तो माना कि ये I equal to है integration sine x sine inverse one by two square root over two a minus x upon a d x, समीकरण एक। अब पुनः माना X equal to two a cos two theta ये हम लेकर के चलते हैं, ये दूसरा है। दोनों पक्षों का जब आप अवकलन करेंगे तो ये मिल जाएगा minus four a sine two theta d theta, माना समीकरण तीन। तो ये दो और तीन का मान को समीकरण एक में रख देते हैं, x तो two a cos two theta, फिर sine inverse one by two square root over two a minus x, तो ये है two a cos two theta upon a, और डी एक्स के स्थान पर आपको रखना है minus four a sine two theta d theta. आगे जब हम सरल करेंगे तो ये जो माइनस फोर ए और ये ए है तो इसे हम लिख सकते हैं माइनस फोर ए स्क्वायर, और फिर अंदर में है INTEGRATION साइन में टू कॉस टू थीटा, और ये साइन टू थीटा को हम यहाँ पर लिख लेते हैं, तो ये साइन टू थीटा, और फिर है sine inverse one by two square root के अंदर में आप टू, देखिए ए और ए कैंसिल हो जाएगा, अंश और हर दोनों में है, तो root two one minus cos two theta, और फिर ये अंत में डी थीटा। सॉल्व करने पर मिल जाएगा माइनस फोर ए स्क्वायर। देखिए ये two cos two theta sine two theta, इसे लिखा जा सकता है साइन फोर थीटा, और फिर ये sine inverse, sine inverse one by root two, और फिर इसको सरल करने पर मिल जाएगा two square root over two square root two sine square theta d theta. सरल करेंगे तो मिल जाएगा minus four a square sine four theta, और आगे मिल जाएगा साइन स्क्वायर, ये root two root two cancel हो जाएगा और ये साइन थीटा मिल जाएगा, ये साइन थीटा और फिर d theta. Sine sine inverse और साइन थीटा ये एक दूसरे के रेसिप्रोकल है। सॉल्व करने पर मिल जाएगा minus four a square, minus four a square यहाँ से मिल जाएगा थीटा, और फिर ये sine four theta d theta. Sine ये थीटा को प्रथम फलन और साइन फोर थीटा को द्वितीय फलन मान करके हम उसका खंडशः समाकलन करेंगे। तो माइनस फोर ए स्क्वायर प्रथम फलन दूसरे फलन का समाकलन ऋण प्रथम फलन का अवकलन दूसरे फलन का समाकलन और फिर इस पूरे फलन का समाकलन।
तो मिल जाएगा minus four a square theta. Sine theta का समाकलन माइनस कॉस थीटा होता है तो minus cos four theta upon four, फिर माइनस ये मिल जाएगा आपको वन, और पुनः minus cos four theta upon four d theta और प्लस सी। तो ये माइनस और माइनस को हम यहाँ पर लिख सकते हैं प्लस। आगे फिर इस पद का समाकलन करेंगे और आगे सरल करेंगे। तो देखिए कि माइनस फोर ए स्क्वायर था और दोनों पदों के हर में फोर था, तो अंत में जो हमें पद मिला था ये था minus four a square theta of minus cos four theta upon four और plus integration sign cos four theta upon four d theta plus c. तो आगे सरल करके लिख सकते हैं a square theta into cos four theta minus sine four theta upon four plus c. आगे सरल करेंगे तो मिल जाएगा a square theta, cos four theta को आप लिख सकते हैं two cos square two theta minus one और फिर ये minus one by four sine four theta को आप लिख सकते हैं two sine two theta cos two theta और फिर ये प्लस सी। आगे जब सरल करेंगे तो मिल जाएगा ए स्क्वायर और two cos square two theta minus one into theta, फिर minus one by two cos two theta को वही रहने देते हैं और साइन टू थीटा को one minus cos square two theta से रिप्लेस कर देते हैं और ये प्लस सी। आगे सरल करेंगे तो मिल जाएगा a square into two cos square cos square two theta, ये आपको मिल जाएगा x square upon four a square और फिर ये माइनस वन और थीटा का मान मिल जाएगा one by two Cos inverse x upon two a और फिर ये माइनस टू और कॉस टू थीटा तो x upon two a four फिर square root over one minus x square upon four a square और ये प्लस सी। आगे सरल करने पर आपको मिल जाएगा a square x square upon two a square minus one one by two cos inverse x upon two a minus x upon four a और square root over four a square minus x square upon two a और ये प्लस सी। तो अल्टीमेटली आपको सॉल्व करने पर मिल जाएगा a square into x square minus two a square upon four a square cos inverse x upon two a minus x upon eight a square into four a square minus x square plus c. तो ये दिए गए फलन का समाकलन है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। तो इसी प्रकार आप और भी प्रश्नों को सरल कर सकते हैं।